Ayodhya में रामलला के विराजमान होने के बाद श्रद्धालु बहुत बहुत दूर से यहां पर पहुंच रहे हैं। वहीं महाराष्ट्र के श्रद्धालु भी यहां दर्शन करने पहुंचे थे। यहां सुविधा केंद्र पर मोबाइल जमा करवाते वक्त श्रद्धालु का कर्मचारी से विवाद हो गया। विवाद इतना बढ़ गया कि मामला मारपीट तक पहुंच गया। श्रद्धालु ने कर्मचारी पर अपशब्दों के प्रयोग करने का आरोप लगाया है। वहीं पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जांच कर रही है। पीड़ित महिला ने कर्मचारी पर आरोप लगाते हुए बताया है कि उन्हें मारा गया है, जिससे उन्हें चोट भी आई है। वहीं मौजूद पुरुषों को भी हाथापाई के दौरान चोट लगी है।
तो जब उनको फ़ोन दिए तो उन्होंने क्या बोला कि गलत शब्दों का उन्होंने बोलते ना मतलब उल्टा शब्द वो लोग बोल रहे थे।
गलत शब्द
अभी मोबाइल है तो बोलते कि इतना मोबाइल हम रखे कहाँ। जब हमने ट्रे दिया उनको तो उन्होंने मोबाइल ना पटकने लगे। अभी हमारा चीज़ है, अभी ये चालीस हज़ार का फ़ोन है, अभी वो पटकेंगे तो हम उनको बोलेंगे ना भाई ज़रा आराम से। तो बोल रहे कि इतना सारा ये देखो, हाँ फ़ोन वहाँ पे, ये देखो पूरा फ़ोन ऐसा मतलब यहाँ पे क्रैक आ गया है जो दूसरा वाला फ़ोन था। तब उनको हमने बोला कि भाई आराम से, तो बोला इतना मोबाइल यही करने बैठे हैं क्या, उनका ऐसा था। तो अभी लॉकर आपका ही है, तो इतना सारा मोबाइल लाए क्यों, ऐसा वो बोल रहे हैं। अभी ये ऐसा बोलेगा तो फिर हम मतलब जो भाई था मेरे साथ तो वो उल्टा का के लिए बोला, उसने ऐसा बोला। ये सब अंदर का इक्विपमेंट है, मतलब ये उनके अंदर का सामान है, ये फेंक के मारने के बाद ये बाहर आया। अभी ये सर कितनी हैवी, ये लगेगी नहीं हमें, ये देखो पूरा सूज गया यहाँ पे। उसके बाद इसने जब ये देखा वहाँ से उसने फेंक के आया तो ये देखो वहाँ के लड़के लोग, इसके बाद इसने वीडियो उसका ये और ये ये देखिए इसको उसने इसने मारा।
जो पूरे देश के सभी लोग यहाँ पे आस्था के नाम अपना प्रभु राम जी का दर्शन लेने आते हैं, लेकिन मैं यहाँ की प्रशासन, यहाँ की सरकार और मैं खास करके यहाँ के हमारे लोकप्रिय योगी जी, मुख्यमंत्री जी, मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूँ कि सर ये बात आप तक जानी चाहिए और आपको ये मैसेज मिलता है ना तो आप इसके ऊपर जल्द से जल्द एक्शन लीजिए। अगर कोई भी राज्य का आदमी या कोई विदेश का आदमी अगर यहाँ पे आता है दर्शन करने के लिए, उसके साथ में अगर ऐसा बिहेव होता है, ऐसा अगर उसके साथ में व्यवहार होता है, तो ये सर सही नहीं है, गलत है। और वहाँ पे काउंटर पे जब मोबाइल जमा करने गया तो मोबाइल का जो संख्या थी ज़्यादा थी, काउंटर वो ट्रे भर गया था। तो उसके बाद देखो उन्होंने गाली दिया, मैं नहीं बोल सकता इसमें, लेकिन बट ये है कि वो गाली देने की वजह से ये विवाद खड़ा हुआ है। और उसके बाद उन्होंने जो अंदर से ट्रे फेंक के मारा है, जो लोखंड का एक पाइप वो मारा है और हमारे देश का एक झंडा है जिस डंडे में लगा था वो डंडे को उल्टा करके भी मारा है, और ये एक्चुअली गलत है, लेकिन ये होना नहीं चाहिए। यही चीज़ के लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, सरकार को रिक्वेस्ट करता हूँ, यहाँ के जो ट्रस्टी है मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर ऐसे होते रहेगा तो ये बहुत।